farmerthejournalist के साथ मैं हूं Dhanraj nagar. साथियों, आज हम एक खेत पर आए हैं यहाँ पर जहाँ पर एक किसान की लड़की है और हम इस गुड़िया से बातचीत करने का प्रयास करते हैं कि इसको खेत पर आकर कैसा लगता है और किस प्रकार से खेत का भ्रमण किया जाता है। आइए इससे जानते हैं। नमस्ते बेटा, क्या नाम है आपका?
नमस्ते। निहारिका।
निहारिका जी, ये बताइए कि आपके पापा क्या करते हैं?
कृषि।
कृषि का काम करते हैं। अच्छा, आप भी खेत पर आते हैं?
हाँ।
रोजाना?
नहीं, कभी कभी।
कभी कभी। तो खेत पर आना आपको कैसा लगता है?
अच्छा।
अच्छा अच्छा, तो आज आप यहाँ पर क्या लेने आए हो?
हम खाने के लिए नारंगी, संतरे और सब्जी भी लेने आए हैं।
हम्म। सब्जी भी लेने आए हो। अच्छा, अ, खाने की बात करी आपने, एक तो नारंगी खाने आए हो, और क्या क्या लगा रखा है खेत पर?
अमरूद, मटर और
अच्छा अच्छा, अ, ये सारे लगा रखे तो आप यहाँ पर अ, खाने पीने के लिए आए हो। अच्छा अच्छा, तो सब्जियों में क्या लगा रखा है पापा ने?
धनिया, पालक, मुर्रे और ये लगा रखे हैं।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा अच्छा। अ, ये बताइए कि खेती बाड़ी रोजाना खेत पर आना अच्छा लगता है तुमको? हैं?
हाँ।
अच्छा अच्छा। अ, और पापा के साथ जो काम करते हैं तो उनका भी सहयोग बटाते हैं आप?
हाँ।
अच्छा अच्छा। अ, तो ये बताएं कि निहारिका जी, हमारा देश जो है कृषि प्रधान देश है, है ना? तो खेती बाड़ी किस प्रकार से हमारे साथियों को करनी चाहिए?
समय समय पर पानी देना चाहिए, समय समय पर खाद देना चाहिए और दवाई देनी चाहिए।
अच्छा, तो यानी कि आप कहना चाहती हैं कि समय समय पर सारे काम अ, किसानों को करने चाहिए, है ना? अच्छा, ये बताइए कि आपके जो किताबें हैं कौन सी क्लास में पढ़ते हैं आप?
सिक्स।
सिक्स में पढ़ते हैं और पापा खेती बाड़ी करते हैं। ये बताएं कि कौन कोई ऐसा पाठ भी है आपकी किताब में अ, खेती से संबंधित है? अच्छा अच्छा। और खेती से संबंधित बहुत सारी बातें विज्ञान के ओ, अ, आपके प्रश्नोत्तर में भी आती होंगी, है ना?
हाँ।
अ, तो ये बताइए, पौधे जो है अपना भोजन किस प्रकार से बनाते हैं?
पौधे सूर्य के प्रकाश से भोजन का उत्सर्जन करते हैं।
अच्छा, यानी कि धूप लगना पौधों को काफ़ी ज़रूरी है, है ना? अच्छा, आपका जो खेत है इसमें तो नारंगी के बगीचे भी लगे हुए हैं, फिर थोड़ी सी छाया भी रहती होगी, तो फिर पौधे भोजन कैसे बनाते हैं?
यहाँ पे थोड़ी थोड़ी धूप आती है, इस वजह से कम पैदावार होती है।
अच्छा अच्छा, पैदावार कम होती है धूप कम होने के कारण, है ना? अ, और बगीचे में जो नारंगियाँ हैं, ये नारंगियाँ आपको अच्छी लगती है?
बहुत अच्छी है।
अच्छा अच्छा, अभी खट्टी है कि मीठी है ये नारंगियाँ? नारंगियाँ मीठी हो चुकी है?
मीठी है। हाँ।
अच्छा अच्छा अच्छा। निहारिका जी, ये बताइए, बहुत सारे बच्चे जो है नारंगी है, अमरूद है, इनके खाने से सर्दी जुकाम हो जाता है। आप भी खाते हैं रोजाना तो आपको भी होता है क्या?
नहीं।
क्यों नहीं होते है आपको? आप रोजाना खाते हैं इसलिए?
नहीं, कभी कभी खाते।
हाँ, पर आपको नहीं होती है?
नहीं।
अच्छा अच्छा।
अच्छा निहारिका जी, ये बताइए कि छुट्टी जब आपके अवकाश रहता है तो आप क्या करते हैं उस दिन?
उस दिन हम खेत पे आते हैं और घूमते हैं यहाँ पे अच्छा लगता है।
अच्छा लगता है। तो ये थी हमारे साथ एक बहुत ही प्यारी गुड़िया जो कि एक किसान की पुत्री है, निहारिका नागर। इन्होंने अपने विचार हमारे साथ साझे किया। बने रहिएगा साथियों Krishi Jagran के साथ।